2002 के नरोदा पाटिया नरसंहार मामले में पूर्व मंत्री माया कोडनानी को गुजरात हाईकोर्ट ने निर्दोष करार दिया है, जबकि अन्य आरोपी बाबू बजरंगी, हरेश छारा, सुरेश लंगड़ा को दोषी करार दिया है। बाबू बजरंगी को आजीवन कारावास की सजा मिली है। आज विपक्षी पार्टियों की संसद में बैठक होने वाली है। इस बैठक में चीफ जस्टिस के खिलाफ महाभियोग प्रस्ताव लाने पर चर्चा होने की संभावना है। उत्तर प्रदेश के सीतापुर जिले में दिल दहला देने वाला मामला सामने आया है। यहां एक पिता ने अपने दो दोस्तों के साथ मिलकर कथित रूप से अपनी 35 साल की बेटी का बलात्कार किया है। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में सीएम सिद्धारमैया दो सीटों से चुनाव लड़ सकते हैं। बता दें कि कर्नाटक में कांग्रेस ने उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी कर दी है, जिसमें सिद्धारमैया को मैसूर की चामुंडेश्वरी सीट से टिकट मिला है। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में इस वक्त हिंदुत्व का मुद्दा छाया हुआ है। मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने भाजपा अध्यक्ष अमित शाह पर सीधा हमला बोलते हुए कहा है कि अमित शाह हिंदू नहीं है बल्कि वह जैन है। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम की संपत्ति को जब्त करने के आदेश दिए हैं। कोर्ट ने डॉन की बहन हसीना पारकर और मां अमीना बी द्वारा दायर याचिका को खारिज करते हुए यह फैसला सुनाया है। झारखंड हाईकोर्ट ने चारा घोटाला मामले में लालू प्रसाद की जमानत को अभी टाल दिया है। इस मामले में अब 4 मई को अगली सुनवाई होगी। बिहार के औरंगाबाद जिले के बारूद थाना क्षेत्र में आग लग जाने से 23 घर जलकर खाक हो गए हैं, जबकि इस हादसे में एक ही परिवार के 3 लोगों की मौत हो गई है। देश में पेट्रोल डीजल की बढ़ रही बेतहाशा कीमतों से लोग परेशान हैं। इसके लिए अब कोई नीति बनाने की भी मांग उठ रही है। गौरतलब है कि पेट्रोल की कीमतें पिछले 4 सालों के उच्च स्तर पर पहुंच गई हैं। आईपीएल 11 के कल देर रात खेले गए मैच में विस्फोटक बल्लेबाज क्रिस गेल के बेहतरीन शतक से किंग्स 11 पंजाब ने पूर्व चैंपियन सनराइजर्स हैदराबाद को 15 रनों से हरा दिया।